हेलो दोस्तों, welcome back to my channel BRIJTECHNICAL INFORMATION। आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कि आप लोग आधार कार्ड से जो ऑथेंटिकेशन कर रहे हैं ई के वाई सी e-labharthi का, वृद्धा पेंशन, बूढ़ा पेंशन या फिर जो भी विकलांग पेंशन का आप कर रहे हैं, तो आपको कैसे करना है उसका ऑथेंटिकेशन कि आप प्रॉपर सही तरीके से कर सकें, नहीं तो आपका डेमोग्राफी डाटा फेल्ड ही लिखेगा। आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दे रहा हूँ। एक एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था कि मेरा नहीं हो रहा है, डेमोग्राफी डाटा फेल्ड ही लिख रहा है, तो उसका प्रॉब्लम को मैंने सॉल्व किया है और इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि कैसे आप लोग उस प्रॉब्लम को से बच सकते हैं, क्योंकि अभी भी डेमोग्राफी डाटा फेल्ड हर किसी का लिख रहा है और कैसे लिख रहा है इसके बारे में हम पूरी चर्चा इस वीडियो में करेंगे। तो अगर आप लोग मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जो कि साइबर चलाते हैं या सीएससी से कनेक्ट हैं, ताकि वो लोग ऐसी गलती ना कर सके और हर किसी का सही तरह से केवाईसी किया जाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें अब आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले हम आप लोगों को प्रॉपर डाटा बताते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च करना है e-labharthi. ठीक है, e-labharthi आपको सर्च करने के बाद यहाँ पर देखिए e-labharthi का आपका पेज आ जाएगा फर्स्ट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा आगे जाइएगा, ठीक है। उसके बाद आपको सीएससी से कनेक्ट करना है। यहाँ पर आपको थ्री लिंक मिलेगा। पहला लिंक देखिए आपको मिल रहा है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर पहला लिंक e-labharthi csc, जो कि block, district and department login के लिए है। तो इसको आपको यूज नहीं करना है क्योंकि ये डिपार्टमेंट लॉगिन के लिए है और ब्लॉक के लिए। अगर आप सीएससी से करते हैं तो आपको यूज करना है लिंक टू, यानी e-labharthi लिंक टू सीएससी या फिर e-labharthi लिंक थ्री। अभी प्रॉपर वर्क कर रहा है e-labharthi लिंक थ्री। अगर आप e-labharthi लिंक थ्री पर जाते हैं तो आपका प्रॉपर डाटा फिल होगा। और ये कब होगा आपको हम बता देते हैं, सुबह में चार से लेकर दस बजे तक अच्छे साइट चल रहे हैं और शाम को पाँच बजे के बाद ही अच्छे साइट चल रहे हैं। अगर आप दिन में ट्राई करते हैं तो आपका अच्छा साइट चल भी सकता है और नहीं भी चल सकता है, तो आप लोग ध्यान से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के लिए देखिए यहाँ पर लिंक थ्री पर आपको क्लिक करना है फॉर सीएससी लॉगिन, और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्ट यहाँ पे लॉगिन विथ डिजिटल सेवा का ऑप्शन आएगा। आपको इस पर क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना C S C I D and password डाल करके लॉगिन हो जाना है, ठीक है। लॉगिन होने के बाद आपको हम बताते हैं कि पेज क्या आएगा, ठीक है। तो हम एक बार लॉगिन हो जाते हैं। आपका साइट अगर स्लो चल रहा होगा तो लॉगिन होने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। अगर आपका साइट अच्छा चल रहा होगा तो लॉगिन होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर अब हम अपना कैप्चा डाल करके लॉगिन हो जाते हैं। साइन इन पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहला ऑप्शन दिया गया है बायोमेट्रिक फॉर e-labharthi पेंशन, यानी इस पर आपको क्लिक करना है। जिसका भी पेंशन आपको मिलता है, वृद्धा पेंशन या विधवा पेंशन जो भी है, उसको केवाईसी करने के लिए आपको फर्स्ट वाले लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको मैं प्रॉपर डाटा कैसे फिल करना है इसके बारे में हम आप लोग को बताते हैं। आपके पास यदि अकाउंट नंबर है तो आप यहाँ पर अकाउंट नंबर डाल करके आप फिल कर सकते हैं, या फिर आपके पास आधार नंबर है तो आप आधार नंबर डाल करके यहाँ पर फिल कर सकते हैं, या फिर आपके पास बेनिफिशियरी आईडी है तो बेनिफिशियरी आईडी को यहाँ पर डाल करके और फिल कर सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में हम आपको बताते हैं। यहाँ पर आपको देखिए क्या करना है। यहाँ पर आपको जैसे अकाउंट नंबर डालिएगा तो यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर फिल करना है और सर्च पर क्लिक करना है, ठीक है। अगर आपके पास आधार नंबर है, आधार नंबर है तो यहाँ पे आधार नंबर डालना है एंड सर्च पर क्लिक कर देना है। अगर आपके पास बेनिफिशियरी आईडी है तो बेनिफिशियरी आईडी आपको यहाँ पे डालना है, उसके बाद सर्च पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डेटा शो होगा। तो चलिए हम सर्च करके आप तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको आधार नंबर फिल करना है एंड सर्च पर क्लिक कर देना है। सर्च पर क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ डेटा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर name as per section order, फिर से यहाँ पे नेम एज पर बैंक, फिर से नेम एज आधार, फिर से नेम एज नंबर, फिर ईयर ऑफ बर्थ, उसके बाद मोबाइल नंबर, उसके बाद वार्ड नंबर। इसको आपको प्रॉपर सही तरीके से फिल करना है। तो चलिए हम इस वीडियो में बताते हैं आपको कैसे प्रॉपर फिल कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर as per as section order, यहाँ पे आपका जो नाम है वो नाम रहेगा। अगर आपको पेंशन मिल रहा है तो उसे उसको कुछ नहीं करना है, ठीक है, वो आपका नाम रहेगा, वो आपका चेंज नहीं होगा। फिर यहाँ पे नेम एज पर बैंक, अगर आपका बैंक में नाम ये है तो आपका नाम ये रहेगा, क्योंकि ये आपका चेंज नहीं हो सकता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर name as name as per Aadhaar लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड में पहले देखना है अच्छी तरह से कि आपका नाम क्या लिखा हुआ है, उस नाम को आपको यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है। और उसके बाद अगर यहाँ पर यहाँ पर आपका नाम और फिल कर दिए, उसके बाद आपको यहाँ पे आधार नंबर अपना मिला लेना है। अगर आपका आधार नंबर गलत है तो आप अपने से आधार नंबर इंटर कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आधार नंबर आप अपने से इंटर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ईयर ऑफ बर्थ, देखिए लोग गलती कहाँ पे कर रहे हैं, हमको कमेंट किया जा रहा है कि आप गलत बता रहे हैं, डेमोग्राफी डाटा फेल्ड हो रहा है, ठीक है। आदमी गलती कहाँ पे कर रहा है सीएससी वाले, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि या तो आप यहाँ पे ईयर डालिए, यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है, या तो आप ईयर डालिए या फिर ईयर उसके बाद डैश देकर मंथ, उसके बाद डैश देकर डेज डालना है ईयर ऑफ बर्थ में। तो वो लोग क्या कर रहे हैं कि ऐसे ही डाल दे रहे हैं, जैसे नॉर्मली किसी का डाटा हुआ जीरो वन, उसके बाद स्लैश जीरो वन स्लैश उन्नीस सौ पचासी या सतासी ऐसे डाल दे रहे हैं। तो ऐसे डालने पर अगर आप डेमोग्राफी ऑथ पर क्लिक करते हैं तो आपका डेटा जो है फेल्ड ही होगा, क्योंकि यहाँ पर प्रॉपर वे आप नहीं डाल रहे हैं। आपको कैसे डालना है, या तो आप केवल ईयर ऑफ बर्थ डालिए यहाँ पर 1987, या फिर आपको पूरा डालना है तो 1987 डैश मंथ जीरो वन फिर से डैश एंड डेज जीरो वन। ऐसे डालने के बाद आप डेमोग्राफी डाटा ऑथेंटिकेशन पर क्लिक कीजिएगा तो आपका डाटा सक्सेसफुली सबमिट होगा ही होगा। उसके बाद हम मोबाइल नंबर में आपको बताते हैं। देखिए बहुत आदमी का कमेंट आ रहा था कि मोबाइल नंबर हमने 9 डिजिट का डाल दिया है। अगर आप 9 डिजिट का मोबाइल नंबर डालते हैं तो डेटा तो पहले आगे बढ़ेगा ही नहीं। अगर आप गलती से डाल दिए हैं आगे जीरो लगाकर या पीछे जीरो लगाकर, अगर आप रॉन्ग नंबर डाले हुए हैं तो वो देखिए आप जब डेटा आपका आगे एक स्टेप बढ़ जाता है तो आपका पीछे नहीं आएगा, ठीक है। अगर आपका डेटा एक स्टेप आगे चला जाएगा तो पीछे नहीं आएगा। तो आपको प्रॉपर देख करके एक से दो बार नहीं तीन बार आप मिलाइए डेटा को पूरे, लेकिन अच्छी तरह से देख करके ही आगे बढ़िए आप, ठीक है। मोबाइल नंबर डाल दिए, उसके बाद यहाँ पे आपको वार्ड नंबर सेलेक्ट करना है, जिसका भी आपका वो करना कर रहे हैं उससे पूछिए कि वो वार्ड नंबर कितने में आते हैं, ठीक है। जो भी वार्ड नंबर है उसको आप सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद उसके बाद जब सारा डेटा कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद आपको यहाँ पे डेमोग्राफी ऑथ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे प्रॉपर भरने के बाद आपको डेमोग्राफी ऑथ पर क्लिक करके दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे डेमोग्राफी ऑथ पर क्लिक कीजिए तो आपका ऐसा डेटा खुल करके आ जाएगा। देखिए यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा हुआ है डेमोग्राफी डाटा ऑथेंटिकेटेड, यानी आपका ऑथेंटिकेट हो चुका है। कब हुआ है इसका डेट यहाँ पे दिया हुआ है तीन एक दो हजार बाईस उन्नीस बज के सात मिनट बावन सेकेंड, यानी जस्ट अभी के अभी डाटा जो है सक्सेसफुली हो गया है। वेरीफाइड कहाँ से हुआ है, आधार नंबर से हुआ है। अभी बायो ऑथेंटिकेशन बाकी है, ठीक है। तो आप यहाँ पे गो फॉर बायो ऑथेंटिकेशन पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप इससे आगे जा सकते हैं और बायो ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं। यहाँ पर जब आप क्लिक कीजिएगा तो आप बायो ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं।
तो आपको थोड़ी देर वेट लगेगा और उसके बाद डेमोग्राफी डाटा ऑथेंटिकेट एकदम सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। तो आपको जो भी D O B date of birth का जो फॉर्मेट है उसको आपको सुधारना पड़ेगा, ठीक है। तो आपका जो है बायो ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर आ चुका है बायो ऑथेंटिकेशन। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपको एक बार और मिला लेना है कि आपका नेम सही है, बैंक का नेम सही है। यहाँ पर आप कुछ चेंज नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपको एक बार तसल्ली के लिए मिला लेना है, ठीक है। मिलाने के बाद आपको यहाँ पर एग्री पर क्लिक कर देना है। एग्री पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ी देर आप वेट कीजिएगा। अगर आपके डिवाइस में लगा हुआ है मॉर्फो या मंत्रा या फिर एस आर डी सर्विस कोई भी लगा हुआ है, ठीक है, तो आप उसको लगा दीजिएगा और यहाँ पर थोड़ी देर वेट कीजिएगा तो ऑटोमेटिक आपका दो नाम या तीन नाम लिख करके आपका आ जाएगा डिवाइस का नाम, कि आप कौन सा डिवाइस अभी एक्टिव है। जो भी डिवाइस आपका एक्टिव है वो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा। अगर नहीं आ रहा है तो आप लोग ऊपर आई बटन में एक लिंक दिया होगा कि कैसे आए इसको ठीक करें, ठीक है, कि आपका डाटा नहीं आ रहा है, ठीक है, तो वो आपका आ जाएगा कि डिवाइस कैसे एक्टिव नहीं हो रहा है। तो उसके बारे में हम उस वीडियो में बताए हैं, इस वीडियो में बताएंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है, तो आप लोग जाकर उस वीडियो को देख लीजिएगा। और यहाँ पर नहीं आ रहा है तो एक दो बार आप रिफ्रेश डिवाइस कर सकते हैं, उसके बाद आपका डेटा आ जाएगा यहाँ पर। और उसके बाद नीचे आपको क्लिक करना है कैप्चा पर, कैप्चर ऑथ पर क्लिक कर देना है। कैप्चर ऑथ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट ऑथ पर एक क्लिक करना है, ठीक है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपका वेरीफाई हो जाएगा। और आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है आप लोग कमेंट कीजिए, मैं ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप लोगों को कमेंट के रिप्लाई जरूर दूंगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम किसी और वीडियो में। वीडियो बहुत लंबी हो गई है, इसके लिए माफ़ी चाहता हूं, क्योंकि आप लोगों को पूरा सिखाना था कि कैसे आप लोग गलती कर रहे हैं। तो आप लोग इस गलती को करने से बचें और अच्छी तरह से आप लोग आधार ऑथेंटिकेशन करें, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हम किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।